खेल दोस्तो खेल दोस्तो स्वागित आपके अपनी यूटूब चानल A2Z GKYMK पर आज ही क्लास में हम डिस्कस करेंगे आपने साइंस का CAT ग्रूप D के साइंस साइंस का टेस्ट नमबर 9 का बारा में इसमें हम पर भी शीर के क्यूशन करवाए जाएंगे और पहला क्यूशन आज ही क्लास का कि सभी दातू कार्बोनेट अमल के साथ अभी क्रिया करके लवड कार्बन डायोक्साइड और जल उत्सर जित करते में जल देते हैं ठीक है यानि कि दातू कार्बोनेट सोडियम कार्बोनेट दातू ले लिए सोडियम और कार्बोनेट सोडियम कार्बोनेट जब अमल के साथ अभी ग्रिया करता है तो ये लवण पलस में कार्बन डायोक्साइड पलस में पाणी उत्सर जित करता है वहीं एक है तो अपना राइट अंसोर है, आप्शन नमबर ए, ठीक है, अगला जिस्चिन है, गलवनिकरन स्टील पर, डैस की पतली परचड़ा जाती है, जो गलवनिकरन है न, गलवनिकरन, गलवनिकरन होता भी, ठीक इसमें क्या राज आता है, एक, जैसे कि लो आ है, लो एक उप गलवनिकरन, स्टील पर, किसकी दातों सेड़ा जाती है वे स्टील पर, जिंके परचड़ा जाती है, एक पतली परचड़ा जाती है, ठीक है, और पतली परचड़ा नि, प्रकड़िया कह य खariamente आती है भई, यह कह लाती गलवनिकरन अगलम्नाइजेसन, ठीक है? अगला क्य है नवे अपने सरीर का साथ से साथ पॉइंट आठ के बीच में है ठीक है किया है हमारे सरीर का साथ से साथ पॉइंट आठ की पी एच स्रेन के कारिय करता है इसका बीच में अपने सरीर कारिय कर रहा है अगला है जलिय गैस का मिशन है जलिय गैस किश किश का मिशन है तो जलिय गयसे carbon monoxide और hydrogen का मिश्रण है ठीक है जब पाणी के अभी क्रिया देखो एक अभी क्रिया कर जाते हैं जब पाणी के अभी क्रिया स्टों के अभी क्रिया carbon के साथ करवाई जाती है तो carbon monoxide plus hydrogen गयसे वो छज़ित होती होई यह निली गयस होती है ठीक है अग्रा question है निमन लिखत में कौन सा संक्रमित रोग है तो संक्रमित रोग कुण सा भी जो share रोग है यह संक्रमित रोग है संक्रमित रोग वह भुआ होता है पाणी थे मादम से छोने से फैलता है ठीक अभी संक्रमने के दौरा अगला क्यूस्चिन है जल की एस थाई को टोरता दैस दुवारा दूर की जा सकती है जल की जो एस थाई को टोरता है वो किसके दुवारा दूर की जाती है तो उबार कर हम उसकी एस थाई को टोरता को दूर कर सकती है मैंने giàल की कठ्षण का मुखे खाने ये 2017 च्रुटिंग उनियमन में कौन स्चा एक मश्र मश्र सी JK अब देंगो उम्हेच सर्च होने वाला रोग है इसलिए आपना राइट अंसोर है D, इन मैं से कोई नहीं, D यापना दू अप्सोन इन मैं से कोई नहीं, ठीक है? अगला क्यों सुन है फेपड़ों पर दो पतली परते कावरें होता फेपड़ों पर पतली परत चड़ी होती है वही तो उन पतली परत को क्या कहती है ठीक है तो उस पतली पतल परत को हम कहते हैं पल्यूरल मेंबरेन ठीक अब ही क्या कहते हैं पल्यूरल मेंबरेन कहते हैं यह मेंबरेन चमकदार्द अधा पतले आवन होता है और यह फेप्ड़ अबर चड़ी होती है ठीक है अगरा किस्ट ने जब जटिल बोजन पद्दार्थ सरल और सोशू रूपों में प्रियुर्तित होता है तो इस पर क्रिया को क्या करते हैं करने कामलों के हैं जब जटिल बोजन हैं हम उसे क्या करेंगे पहले लिक चबाएंगे चबाने के बाद को अभी आमा से हम जाएगा, आमा से मैं आइड़कुरी कमल के साथ अभी किरिया करके तो छोटे टोटे टोट जाएगा और वो बोजन अमली हो जाएगा उसके बाद उस चोटी आत में जाएगा और चोटी आत में उस से क्या किया जाता भी तो टिया तो ये परिक्रिया करी जाती है जो तरल पद्दार्त उससे जो पोशकतता हुए अवसोसित कर लिया जाती है ठीक है भई तरल पद्दार्त अवसोसित कर लिया जाती है और ये परिक्रिया क्या क्या लाती है पॉच्छन क्या लाती है अगला जब मिश करी है या कमज द्वाई दे जाती है तो उसे टीक के दवार दे जाती है के एंटिजनिक पदार्थ रैक्षिन जो शरीर में डालती है जिस से पर्क्रियाओकर भी उसे जान आती है अगला कि उसने है, मानो वर्दे में कितने कक्स होते हैं, तो मानो वर्दे में च्यार कक्स होते हैं, ठीक है, दो होते हैं निल्ले, और दो होते हैं आलिंद, ठीक अभी दाई आलिंद, बाई आलिंद, दाई निल्ले, बाई निल्ले, अगला किस्वन फेपड़ों के शेयर रोग में शरीर के कौन सा अंग प्रातमी प्रभावित होता है तो फेपड़े होते हैं ठीक है इससे कौन सा रोग क्या प्रभावित होते हैं शरीर के कौन सा प्रभावित होता है फेपड़े अगला किश्वन निवन में कौन सा हमारे बजुन का एक पर मुख गटक है तो इसमें कार्बोईडरेट हमारे बजुन का एक मुख गटक है इसमें मंड या सरकरा के रूप में पाय जाता है यो कि इसके रूपर रूपर जाता है भी सरकरा जो कार्वय डेट है मंडिया सरक्राय के रूप में पाया दाता है अगला की सुन है यदि एक सृल नेतर अपोर्तन सक्ती एंपेपेट्रोपिक नेतर से अधिक हो जाए तो इसे क्या कहेंगे मायोपिया कहेंगे कारें कीарम यहां खालव का है मायाप यहां होता है गिन निकट दिरस्टिक ती को उच सां का जाता है ? इसमेब्स का छाता है इसमें व्यक्ति को निकट को उच्छत साप दिखाये देती लेकिन दूर का वस्तू साप नि दिखाये देती इस myopiocations उदन के लिए कुल सा लैंस को प्योग किया ज़ता है अवतल का यह भी अवतल लैंस को प्योग किया ज़ता है अगला question है डैस एक पारदर्शी रंग ही उदासी जल है जो नित्र पुटिका में 4 बटे 5 पास्चे को बढ़ देता है तो इशे कहते हैं चाँप द्र्वाइभ यह कहते है यह रंग ही उदासीं होता है इसका अपटनांग होता है इसका यह इत्的时候 अपटनांग होता है अगला question है डैस को परकास की दिशा में परिवर्तन के रूप में परिवाजित किया गा है कहने का मिला है जो परकाश की दिशाम उत्रों परिवरतन कर दें, उसना पा के कम ओंए अपुर वरतन कहतें है भी उसे, अपुरतन, ठीक है यानि कि देखो, या एक काच की सलेव है अपर तुमम मैं समझा दीओ काच की सलेव है जब एक परकाच की करन आती ही नी से कहते हैं आप तीत करन आप तीते करन घख है, इस परकाच आती है और यहांएग अब इलंबरता है तो यह किरल जानी चाहिए थी इस परकार लेकिन क्या है इस परकार मुर जाती है तो जब विरल मदम से संगन मदम में जाएगी तो यह नूर्मल की तरफ जुग जाएगी और जब इस संगन मदम से विरल में जाएगी तो नूर्मल से परे हो जाएगी इस परकारे यो तो है संगन मद्धम संगन मद्धम और जो आवाब आड़ा है वो है विरल ठीक अभी तो इसका राइटन सवर अभी अपॉर्तन अपॉर्तनांग ठीक है तो आज ही किलास में अपने इतना है आज ही किलास में आवना भाई तोड़ा किउस्टन कवर कट लिए है ये सारी किउस्टन प्रिवीश एर की है CAT गुरूप डी के लिए क्योंगि गुरूप डी में 15 नमबर की साइंस आवगी भाई ठीक है और अम प्रिवीश एर किउस्टन हर रोज करवाण लागिर है अपने चन्नेल का जुड़ेरों लगात आप देख्तेरों जै हिंजै वारत आपका दिन सुभ हो